तेज रफ्तार के पिक अप से कुछ चलकर मा बेटी की मौत हो गई जबकि एक वेक्ति गंभी रूप से घायल हो गया मामला वैशाली जिला के जंदाहा थाना च्छत्र के गाजी पूर्ग के पास की है जहां पर एक तेज रफ्तार के पिक अप ने एक बाइक में टकर मार दी जिसमें सवार मा बेटी की मौत हो गई जबकि चाला के गंभी रूप से घायल हो गया है घायल चालो को इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है बताया जा रहा है कि महुआ थाना च्छत्र के खन्होली बिसन परसी पंचाथ के खत्री चक गाउन निवासी जै सिंग की बावन वर्षिये पत्नी अनिता देवी अपनी बेठी काजल कुमारी और दमात के साथ बाईक से महनार में एक सादी समारों में हिस्ता लेने के लिए जा रही थी इसी दरान महुआ देशी सरक मारके गाजीपूर के पास एक तेज रपतार के पीकप ने उनकी बाईक में टक्कर मार दी जिसमें काजल और अनिता देवी की घटना स्थर पढ़ी मौत हो गई मौत की सुचना मिलते ही सैंक्रों की संक्या में लोग सरक पर जमा हो गए जिसके करान आवागवन पुरी तरह ठप हो गई वहीं दुरुखटना में उनके दामाद बुरी तरह घाल हो गए जिने इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराया गया है वहीं सरक दुरुखटना में मावेटी की मौत और सरक जम की सुचना मिलते ही जन्दाहा पुलीस मौके पर पहुची और आक्रोसित लोगों को समझा बुझा कर सांथ कराया पुलीस ने शौप को बरामत कर पोश्ट माटम के लिए सादर अस्पताल भेज दिया है वहीं मावेटी की मौत से परिवार में कोहरा मच गया है कर दो दो जहाओँ कर दोची और से परिवार में कि बुलीस थी जहाओँ कर दो कोहरा में कि इसादर यार सिर्वाँ कर दोक दोची डिस दिया है